C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय दस, ठोस आकारों का चित्रण। पृष्ठ संख्या एक से लेकर पृष्ठ संख्या एक सौ छिहत्तर तक। आइए सुनते हैं अध्याय दस, ठोस आकारों का चित्रण। पृष्ठ संख्या एक सौ तिरसठ। दस दशमलव एक, भूमिका। कक्षा सात में आप समतल आकारों और ठोस आकारों के बारे में पढ़ चुके हैं। समतल आकार के लंबाई और चौड़ाई जैसे दो मापन होते हैं और इसीलिए इन्हें द्विविमीय यानी टू डायमेंशनल आकार कहते हैं, जबकि ठोस आकारों के लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई या गहराई जैसे तीन मापन होते हैं, इसीलिए इन आकारों को त्रिविमीय यानी थ्री डायमेंशनल आकार कहते हैं। साथ ही एक ठोस वस्तु कुछ स्थान घेरती है। द्विविमीय और त्रिविमीय आकृतियों को संक्षेप में क्रमशः 2D और 3D आकृतियाँ भी कहा जा सकता है। आपको याद होगा कि त्रिभुज, आयत, वृत्त इत्यादि 2D आकृतियाँ हैं, जबकि घन, बेलन, शंकु, गोला इत्यादि 3D आकृतियाँ हैं। इन्हें कीजिए। निम्नलिखित का मिलान कीजिए। आपके लिए पहला मिलान किया हुआ है। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में तीन स्तंभ हैं। आकार, आकार का प्रकार, आकार का नाम। पहला स्तंभ, वर्ग का आकार, उसके बाद शंकु का आकार, उसके बाद बेलन का आकार, उसके बाद त्रिभुज का आकार, उसके बाद घन का आकार, उसके बाद वृत्त का आकार, उसके बाद घनाभ का आकार, उसके बाद गोले का आकार। स्तंभ दो।
आकार का प्रकार त्रिविमीय, द्विविमीय त्रिविमीय, द्विविमीय त्रिविमीय त्रिविमीय, द्विविमीय त्रिविमीय। स्तंभ तीन, आकार का नाम, गोला, बेलन, वर्ग, वृत्त, घनाभ, घन, शंकु, त्रिभुज। उदाहरण के लिए यहाँ पर वर्ग के आकार को दूसरे स्तंभ में द्विविमीय से और तीसरे स्तंभ में वर्ग से जोड़ा गया है। ध्यान दीजिए कि उपरोक्त में से सभी आकार अकेले हैं, परंतु हमारे व्यावहारिक जीवन में अनेक बार हमारे सम्मुख विभिन्न आकारों में संयोजन यानी कॉम्बिनेशंस आते हैं। उदाहरणार्थ, निम्नलिखित वस्तुओं पर गौर कीजिए। एक तंबू, बेलन पर एक शंकु आरोपित, एक डिब्बा, एक बेलनाकार खोल, आइसक्रीम, शंकु पर एक अर्धगोला आरोपित, एक फ़ोटो फ्रेम, एक आयताकार पथ, एक कटोरा, एक अर्धगोलाकार खोल, स्तंभ पर गुंबज, बेलन पर अर्धगोला आरोपित। इन्हें कीजिए। निम्नलिखित चित्रों यानी वस्तुओं का उनके आकारों से मिलान कीजिए। यहाँ पर दो स्तंभ हैं, चित्र यानी वस्तु और आकार। पहला स्तंभ, एक एक कृषि योग्य खेत, दो, एक गहरा छेद या नाली, तीन, एक खिलौना, चार, एक वृत्ताकार पार्क, पाँच, परस्पर लांबिक यानी क्रॉस पथ। स्तंभ दो, एक आयताकार पार्क के अंदर दो लांबिक आयताकार पथ, एक वृत्ताकार मैदान के अनुदिश वृत्ताकार पथ, एक वर्गाकार खेत से संलग्न त्रिभुजाकार खेत, एक बेलन में से शंकु खुरच कर निकालना, एक शंकु पर आरोपित अर्धगोला। दस दशमलव दो थ्री डी आकारों के दृश्य। आप पढ़ चुके हैं कि त्रिविमीय वस्तुएँ विभिन्न स्थानों से भिन्न भिन्न रूप में दिखाई दे सकती हैं, इसलिए इनको विभिन्न परिप्रेक्ष्यों यानी दृष्टियों से खींचा जा सकता है। उदाहरणार्थ, एक दी हुई झोपड़ी के निम्नलिखित दृश्य हो सकते हैं।
एक झोपड़ी, यहाँ पर इसके सामने से दृश्य, पार्श्व दृश्य और ऊपर से दृश्य का चित्र बना है। इसी प्रकार एक गिलास के निम्नलिखित दृश्य हो सकते हैं। एक गिलास, उसके बाद उसके पार्श्व दृश्य का चित्र, उसके बाद उसके ऊपर से दृश्य का चित्र। एक गिलास का ऊपर से दृश्य यानी टॉप व्यू संकेंद्रीय वृत्तों का एक युग्म क्यों है? यदि इसे भिन्न दिशा से देखा जाए तो क्या पार्श्व दृश्य कुछ और प्रकार का प्रतीत होगा? इसके बारे में सोचिए। अब एक ईंट के विभिन्न दृश्यों को देखिए। पृष्ठ संख्या एक सौ छियासठ। यहाँ पर एक ईंट का चित्र बना है। इसके बाद उसका सामने से दृश्य, पार्श्व दृश्य और ऊपर से दृश्य का चित्र बना है। हम घनों को जोड़कर बनाई गई आकृतियों के भी विभिन्न दृश्य प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर एक तीन घनों से बने ठोस का चित्र है। इसके बाद उसका पार्श्व दृश्य बना है, जिसमें दो वर्ग हैं, एक के ऊपर एक। उसके बाद उसका सामने से दृश्य बना है, जिसमें तीन वर्ग हैं। पहले स्तंभ में एक वर्ग, दूसरे में दो वर्ग। इसके बाद उसका ऊपर से दृश्य बना है, जिसमें दो वर्ग हैं, दो स्तंभों में एक एक वर्ग। इसके बाद चार घनों से बने एक ठोस का चित्र बना है। उसके ऊपर से दृश्य में चार वर्ग हैं। पहले स्तंभ में दो वर्ग, दूसरे स्तंभ में दो वर्ग। सामने से दृश्य में दो वर्ग हैं। पार्श्व दृश्य में तीन वर्ग हैं। इसके बाद एक चार घनों से बना ठोस बना है। उसके पार्श्व दृश्य में दो वर्ग हैं। सामने से दृश्य में तीन वर्ग हैं। ऊपर से दृश्य में चार वर्ग हैं, जिसमें तीन वर्गों में से बीच वाले वर्ग के ऊपर एक और वर्ग बना हुआ है। इन्हें कीजिए। अपने आसपास की विभिन्न वस्तुओं को विभिन्न स्थितियों से गौर कीजिए। अपने मित्रों के साथ उनके विभिन्न दृश्यों की चर्चा कीजिए। पृष्ठ संख्या एक सौ सड़सठ। एक, दिए हुए प्रत्येक ठोस के लिए दो दृश्य दिए गए हैं। प्रत्येक ठोस के लिए संगत ऊपर से दृश्य और सामने से दृश्य का मिलान कीजिए। इनमें से एक आपके लिए किया गया है।
यहाँ पर तीन स्तंभ बने हैं। पहले स्तंभ में वस्तु है। ए एक बोतल, बी एक बाट, सी एक फ्लास्क, डी कप और प्लेट, ई एक डिब्बा। दूसरे स्तंभ में सामने से दृश्य है। एक फ्लास्क का सामने से दृश्य, दो डिब्बे का सामने से दृश्य, तीन बोतल का सामने से दृश्य, चार फ्लास्क का सामने से दृश्य, पाँच कप और प्लेट का सामने से दृश्य। स्तंभ तीन में ऊपर से दृश्य दिए गए हैं। एक डिब्बे का ऊपर से दृश्य, दो फ्लास्क का ऊपर से दृश्य, तीन कप और प्लेट का ऊपर से दृश्य, चार बोतल का ऊपर से दृश्य, पाँच बाट का ऊपर से दृश्य। उदाहरण के लिए स्तंभ एक में ए को स्तंभ दो में तीन से और स्तंभ चार में चार से जोड़ा गया है। पृष्ठ संख्या एक सौ अड़सठ। दो। दिए हुए प्रत्येक ठोस के लिए तीन दृश्य दिए गए हैं। प्रत्येक ठोस के संगत ऊपर से दृश्य, सामने से दृश्य और पार्श्व दृश्य की पहचान कीजिए। ए, एक अलमारी। इसके बाद तीन चित्र बने हैं। आपको पहचानना है कि ऊपर से दृश्य, सामने से दृश्य और पार्श्व दृश्य कौन सा है। बी, एक माचिस की डिब्बी। इसके बाद तीन चित्र बने हैं। आपको पहचानना है कि ऊपर से दृश्य, सामने से दृश्य और पार्श्व दृश्य कौन सा है। सी, एक टेलीविज़न। इसके बाद तीन चित्र बने हैं। आपको पहचानना है कि ऊपर से दृश्य, पार्श्व दृश्य और सामने से दृश्य कौन सा है। डी, एक कार। इसके बाद तीन चित्र बने हैं। आपको पहचानना है कि ऊपर से दृश्य, सामने से दृश्य और पार्श्व दृश्य कौन सा है। पृष्ठ संख्या एक सौ उनहत्तर। तीन, दिए हुए प्रत्येक ठोस के लिए ऊपर से दृश्य, सामने से दृश्य और पार्श्व दृश्य की पहचान कीजिए।
ए, यहाँ पर तीन घनों से बना एक ठोस है। आपको आगे दिए गए चित्रों में ऊपर से दृश्य, सामने से दृश्य और पार्श्व दृश्य पहचानना है। बी, यह चार घनों से बना एक ठोस है। इसके बाद तीन चित्रों में से आपको ऊपर से दृश्य, सामने से दृश्य और पार्श्व दृश्य पहचानना है। सी, यह एक चार घनों से बना ठोस है। इसके बाद तीन चित्रों में से आपको ऊपर से दृश्य, सामने से दृश्य और पार्श्व दृश्य पहचानना है। डी, यह एक चार घनों से बना ठोस है। आपको इसके बाद तीन चित्रों में से ऊपर से दृश्य, पार्श्व दृश्य और सामने से दृश्य पहचानना है। ई, यह चार घनों से बना एक ठोस है। इसके बाद तीन चित्र दिए हैं। आपको सामने से दृश्य, पार्श्व दृश्य और ऊपर से दृश्य पहचानना है। पृष्ठ संख्या 170 चार। दी हुई वस्तुओं के सामने से दृश्य, पार्श्व दृश्य और ऊपर से दृश्य खींचिए। ए, एक फौजी तंबू। बी, एक मेज। सी, एक नट। डी, एक षटभुजाकार ब्लॉक। ई, एक पासा। एफ़, एक ठोस। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर, आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक, बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक, शानू मुक्सीम, निर्माण सहयोग, रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण, विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.